अस्सलाम वालेकुम dear students, I am Mohammad Sajid Zahoor. Students, आज के लेक्चर में हम linear algebra का एक बहुत important topic which is echelon form and reduced echelon form इसको देखेंगे। Uh, और इसके साथ साथ हम देखेंगे कि pivot variable क्या होता है एंड free variable क्या होता है। इन दोनों डेफिनेशंस को और इन दोनों जो टॉपिक्स हैं echelon and reduced echelon form, इसको हम आज के टॉपिक में देखेंगे। तो फर्स्ट पे मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये echelon form होती क्या है और उसके बाद इसको मैं एक एग्जांपल की मदद से प्रूव करके दिखाऊंगा कि कैसे हम किसी भी मैट्रिक्स को या अगर आपके पास कोई भी गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशन दिया गया हो तो उसको हम echelon form में या रिड्यूस्ड echelon form में कन्वर्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले ये आपके सामने एक सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन दिया गया है, ठीक है। इसमें अगर आप देखें तो इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस में आपके पास फाइव अननोन्स हैं, ओके। ये x one, x two, x three, x four and x five. इसके अंदर इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन में जो वेरिएबल्स यूज़ हो रहे हैं उन वेरिएबल्स को हम अननोन्स कहेंगे, ठीक है। जो वेरिएबल्स आपके यूज़ हो रहे हैं इन वेरिएबल्स को हम अन अननोन्स कहेंगे। तो इधर ये जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन मैंने लिखा हुआ है आपके सामने, ये ऑलरेडी echelon form में रिड्यूस किया हुआ है, ठीक है। ये जस्ट मैं आपको जैसे दिखाना चाह रहा हूँ कि एक्चुअली आपके पास echelon form होती किस तरह से है, ठीक है। ये आपके पास echelon form लिखी गई है in the system of linear equation form में, ठीक है। ये system of linear equation form में ये echelon form है और इसी फॉर्म को मैं मैट्रिक्स फॉर्म में भी आपको कन्वर्ट करके दिखाऊंगा कि आप इसी echelon form को मैट्रिक्स फॉर्म में अगर लिखें तो वो किस तरह से आपके पास होगी, ठीक है। तो इसको मैट्रिक्स फॉर्म में कन्वर्ट करने से पहले मैं इधर ये टू डेफिनेशंस हैं इनको डिस्कस कर लेते हैं। Pivot variable क्या होता है एंड free variable क्या होता है। तो स्टूडेंट्स, किसी हर ईच इक्वेशन में जितनी भी इधर आपके पास ये सिस्टम ऑफ इक्वेशंस हैं, ओके, इधर हमारे पास थ्री इक्वेशंस हैं या आपके पास ये three, four and five up to जितने भी इक्वेशंस हैं इनमें जो लीडिंग अननोन होगा, ठीक है, या जो लीडिंग वेरिएबल होगा, इधर अननोन मींस हम इधर वेरिएबल से डिनोट कर रहे हैं कि हर इक्वेशन में जो आपके पास लीडिंग अननोन या लीडिंग वेरिएबल होगा वो वेरिएबल आपके पास pivot variable कहलाएगा, ओके। ईच इक्वेशन में जो लीडिंग वेरिएबल या अननोन जो आपके पास होगा उसको हम Pivot variable का नाम देंगे, ठीक है। तो जैसे अगर आप इसमें देखें, ये हमारी जो फर्स्ट इक्वेशन है इसमें आपको ये एक्स वन वेरिएबल नज़र आ रहा है, लीडिंग वेरिएबल, बिकॉज ये एक्स वन जो है ये इस इक्वेशन को लीड कर रहा है, तो इसीलिए हम एक्स वन को लीडिंग वेरिएबल बोलेंगे। तो एक्स वन इस फर्स्ट इक्वेशन में आपके पास एक्स वन लीडिंग वेरिएबल है, सेकंड इक्वेशन में आपके पास एक्स थ्री लीडिंग वेरिएबल है और थर्ड इक्वेशन में आपके पास एक्स फोर लीडिंग वेरिएबल है। तो ये इन तीनों इक्वेशंस में हमें ये थ्री, अ, लीडिंग वेरिएबल्स मिल गए हैं, X one, X three and X four. तो इन तीनों वेरिएबल्स या इन तीनों अननोन्स को हम pivot variable का नाम देंगे, ठीक है। ये, ये हमारे पास तीनों जो हैं वो pivot वेरिएबल्स कहलाएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इधर X one, X three and X four ये तीनों हमारे पास pivot वेरिएबल्स हैं। और इन तीन वेरिएबल्स के अलावा अब जो बाकी, अ, वेरिएबल्स बच गए हैं जो किसी भी इक्वेशन को लीड नहीं कर रहे, तो बाकी जो रिमेनिंग वेरिएबल्स या रिमेनिंग अननोन्स हमारे पास होंगे, अ, उसको हम, अ, free variable का नाम देंगे, ठीक है। तो जैसे X one, X three and X four, ये थ्री तो हमारे पास pivot variable हो गए क्योंकि ये थ्री वेरिएबल्स हमारे पास इन तीन इक्वेशंस को लीड कर रहे हैं। तो आपके पास जो बाकी वेरिएबल्स बच गए एक्स वन, एक्स थ्री और एक्स फोर के अलावा जो बाकी वेरिएबल्स बच गए उसमें देखें ये एक आपके पास एक्स टू वेरिएबल है, एक्स थ्री लीडिंग में आ गया है, एक्स फोर भी लीडिंग में आ गया है, इसके अलावा एक वेरिएबल हमारे पास ये एक्स फाइव रह गया है। तो ये X two and X five ये हमारे पास टू, अ, वेरिएबल्स रह गए हैं जो कि किसी भी इक्वेशन को लीड नहीं कर रहे। तो इधर ये टू वेरिएबल्स या ये वाले टू अननोन्स जो हैं ये हमारे पास, अ, free variables कहलाएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये आपके पास था pivot variable और free variable. अब मैं इस सिस्टम ऑफ इक्वेशन को, अ, अ, मैट्रिक्स फॉर्म में लिख के दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये हमारे पास ऑगमेंटेड मैट्रिक्स मैंने इधर ऑलरेडी लिख दिया है। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स हम कैसे लिखते हैं, आपके पास ये जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है आपने जस्ट ये करना है कि इसमें जो ईच वेरिएबल या ईच अननोन जो है इस इक्वेशन में आपने उसका कोएफिशिएंट जस्ट उठा लेना है। तो एक्स वन का कोएफिशिएंट टू है, एक्स टू का कोएफिशिएंट सिक्स है, एक्स थ्री का कोएफिशिएंट माइनस वन है, एक्स फोर का कोएफिशिएंट फोर है एंड एक्स फाइव का कोएफिशिएंट माइनस टू है। और इक्वालिटी में जो एंट्रीज हैं आपने उनका भी एक कॉलम बना लेना है, तो ये इक्वल में सेवन आ जाएगा। तो हम इसको अगर मैट्रिक्स फॉर्म में लिखते हैं तो इसकी जो फर्स्ट रो हमारे पास आएगी वो होगी two six minus one four minus two and seven. इसी तरह से जो सेकंड आपके पास रो होगी उसमें क्योंकि एक्स वन इसमें नहीं है तो हम एक्स वन का कोएफिशिएंट ज़ीरो लेंगे, एक्स टू भी नहीं है तो एक्स टू का कोएफिशिएंट भी ज़ीरो लेंगे, एक्स थ्री का कोएफिशिएंट वन लेंगे, एक्स फोर का कोएफिशिएंट टू है एंड एक्स फाइव का कोएफिशिएंट भी टू है और इक्वालिटी में जो एंट्री है वो फाइव आ जाएगी। इसी तरह से हम इक्वेशन नंबर थ्री जो है इसकी भी जितने भी कोएफिशिएंट्स हैं उनको हम इस मैट्रिक्स फॉर्म में इस इस तरह से हम इसको लिख देंगे। तो ये आपके पास मैट्रिक्स जो है ये Echelon form में ऑलरेडी कंप्यूट किया हुआ है, ठीक है। तो इसमें इस मैट्रिक्स को हम ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बोलते हैं। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स हम क्यों कहते हैं? क्योंकि आपके पास कोई भी सिस्टम ऑफ इक्वेशंस जिसमें आप इक्वल वाली एंट्रीज या इक्वल वाली जो वैल्यूज़ होती हैं उसको भी अगर आप ऐड कर दें तो वो सिस्टम ऑफ इक्वेशन का जो मैट्रिक्स फॉर्म होगी वो आपके पास, उसको हम ऑगमेंटेड मैट्रिक्स कहेंगे। जैसे ये कॉलम आपके पास सेवन फाइव एंड सिक्स है, ये हमें पता है कि ये सेवन फाइव और सिक्स जो है ये हमारे पास इक्वेशन में जो राइट साइड पे एलिमेंट्स थे ये उनका कॉलम है, ठीक है। तो इसीलिए हमने क्योंकि राइट साइड वाली एंट्रीज़ को भी इस मैट्रिक्स के अंदर इंक्लूड किया हुआ है तो इसीलिए ये हमारे पास इस मैट्रिक्स को हम ऑगमेंटेड मैट्रिक्स कहेंगे, ठीक है। तो ये इसकी echelon form है। तो मैं आपको एक एग्जांपल की मदद से बताता हूँ कि हमने किसी भी सिस्टम ऑफ इक्वेशन को या अगर कोई गिवन मैट्रिक्स दिया हुआ है तो उसको आपने echelon form में रिड्यूस किस तरह से करना है। तो ये हमारे पास स्टूडेंट्स एग्जांपल है, इसको अभी हम करके देखते हैं कि इसको आपने रिड्यूस किस तरह से करना है। तो इसमें स्टूडेंट्स सबसे पहले आप देखें कि ये हमारे पास ये सिस्टम मैट्रिक्स फॉर्म ऑलरेडी हमारे पास दी गई है। तो स्टूडेंट सबसे पहला काम आपने ये करना है कि आपने इस सिस्टम में जो फर्स्ट रो का फर्स्ट एलिमेंट होगा, ठीक है, जिसे हमने लीडिंग एलिमेंट या लीडिंग वेरिएबल का नाम हमने दिया था, तो आपने जब भी रिड्यूस echelon form में कन्वर्ट करना है तो सबसे पहला काम आपने यही करना है कि जो इसमें लीडिंग एलिमेंट होगा उसको आपने वन बना लेना है हर सूरत, ठीक है। तो वन आप किस तरह से बना सकते हैं, अगर आप इसमें देखें तो या तो आप इन इक्वेशंस को आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट करके वन बना सकते हैं, ठीक है, या आप इन रोज़ को इंटरचेंज करके वन बना सकते हैं, क्योंकि हमें सेकंड रो में ये वन नज़र आ रहा है, हमने इस फोर की जगह पे माइनस फोर की जगह पे वन बनाना है। तो इसके लिए इस क्वेश्चन में तो हमें नज़र आ रहा है कि जो हमारी सेकंड रो का फर्स्ट एलिमेंट है वो वन है, तो अगर हम आर वन को are to के साथ इंटरचेंज कर देंगे तो जो फर्स्ट रो होगी उसका जो फर्स्ट एलिमेंट होगा वो हमारे पास वन बन जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से अगर let's suppose इधर इस तीनों रोज़ में कोई भी एंट्री आपके पास वन ना होती तो फिर आपने क्या करना था, आपने इन टू दोनों रोज़ को तीनों रोज़ में आपस में देख लेना था कि हम किसी रो को किसी किसी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड या सब्ट्रैक्ट करें तो वो वन बनता है या नहीं बनता। तो इस तरह से आपने इसमें वन बना लेना। अगर अगर इसमें से किसी भी कंडीशन में आपके पास वन नहीं बनता तो फिर आपने जो डिवीजन वाली ऑप्शन है ना उसको लास्ट पे रखना है। Let's suppose कि अगर माइनस फोर की जगह पे वन बनाने के लिए हमें कोई भी मेथड हमारा एप्लीकेबल नहीं हो रहा, मीन्स कि आप रोज़ को ऐड या सब्ट्रैक्ट भी कर रहे हैं तो उससे भी हमारे पास वन नहीं बन रहा, तो आपने फिर क्या करना है, माइनस फोर के साथ डिवाइड कर देना है। लेकिन ये डिवीजन वाली ऑप्शन आपने सबसे एंड पे रखनी है, क्योंकि जब आप किसी नंबर, किसी इक्वेशन, किसी रो को किसी नंबर पे डिवाइड करेंगे तो इसके अंदर फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो जाएगी और फ्रैक्शन वाली वैल्यूज़ को आपस में ऐड और सब्ट्रैक्ट करना ये थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसीलिए हम इस चीज़ को बिल्कुल एंड पे रखेंगे, क्योंकि हम इसको रिड्यूस Echelon form में कन्वर्ट करने के लिए हमने रोज़ को आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो वन, ये एलिमेंट वन बनाने की भी रीज़न हमारे पास ये है कि अगर आप इसकी जगह पे वन बना लेते हैं तो बाद में वन बनाने के बाद इसके नीचे वाली जो एंट्रीज होंगी उनको ज़ीरो बनाना और रो ऑपरेशंस लगा के ज़ीरो बनाना वो हमारे लिए थोड़ा सा इजी हो जाएगा। रोज़ को ऐड या सब्ट्रैक्ट करना हमारे लिए ईजी हो जाता है, ठीक है। तो पहले हमने इस वन माइनस फोर की जगह पे वन बनाना है, तो वन के लिए हम जस्ट क्या करेंगे, इन रोज़ को इंटरचेंज कर देंगे। तो मैं इधर जस्ट लिख रहा हूँ कि we interchange R one two. Okay student, this is the sign of interchange and because we apply row operation so we write this one. This is the sign of row operation. और हम आर वन और are to को इंटरचेंज करें तो आप इसको आर वन टू लिख सकते हैं, या फिर इंटरचेंज का साइन आपके पास ये भी है कि आप बाज़ औक़ात इंटरचेंज के लिए ये साइन भी यूज़ कर लेते हैं कि R one interchanges by R two. तो आपने जस्ट इसमें क्या करना है, रो वन को टू की जगह पे इंटरचेंज कर देना है। तो ये आ जाएगा one two minus five and R two, जो आर वन है वो are to की जगह पे आ जाएगी minus four one minus six and बाकी जो आपके पास वैल्यूज़ हैं वो सारी एज it is आ जाएंगी, ठीक है स्टूडेंट्स। ये आ गया, अब हमारा फर्स्ट एलिमेंट वन बन गया। अब नेक्स्ट आपने जो काम करना है वो माइनस फोर और सिक्स की जगह पे ज़ीरो बनाना है। तो माइनस फोर की जगह पे ज़ीरो बनाने के लिए आपने सबसे पहला काम ये देखना है कि हमने किस रो में वन बनाया। ठीक है स्टूडेंट्स, ये मैं आपको मेथड बता रहा हूँ, ये जितनी भी जिस ऑर्डर का भी मैट्रिक्स होगा आपने इन रूल्स को फॉलो करते हुए उस पर ऑपरेशंस लगाने हैं, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप लोग इसमें मिस्टेक्स के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। सबसे पहला काम, आपने जिस रो में वन बनाया है आपने उस रो को लिखना है इधर। ठीक है, हमने आर वन में वन बनाया है तो मैंने आर वन को लिखा है, लेकिन इसको आपने बाद में लिखना है। ठीक है, अब आप जिस रो में चेंजिंग लेके आना चाह रहे हैं आपने उसको फिर पहले नंबर पहले लिखना है। अब हमने माइनस फोर की जगह पे ज़ीरो बनाना चाह रहे हैं, मीन्स कि आप are to के अंदर चेंजिंग लेके आना चाह रहे हैं, तो हम are to को पहले लिखेंगे। ठीक है, are to को आपने मीन्स के कौन सी रो को पहले लिखना है जिसके अंदर आप चेंज लेके आना चाह रहे हैं या जिसमें आप ज़ीरो बनाना चाह रहे हैं, उसको हम आर पहले लिखेंगे, और जिस रो में हमने वन ऑलरेडी बना चुके हैं उसको हम बाद में लिखेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, ये पहले तो ये चीज़ आपने नोट कर ली कि सबसे पहले हमने क्या लिखना है कि जिस रो में आप चेंज लेके आना चाह रहे हैं उसको पहले लिखना है, जिस रो में आपने वन बनाया है उसको बाद में लिखना है। ओके, इसके बाद आपने ये करना है कि जिस एलिमेंट की जगह पे आपने ज़ीरो बनाना है, आपने इस माइनस फोर की जगह पे ज़ीरो बनाना है, तो आप क्या करेंगे, आपने अगर इधर माइनस का साइन है तो आपने इधर प्लस लगाना है, अगर इधर प्लस का साइन होगा तो आपने इधर माइनस लगाना है, ठीक है। तो ये माइनस फोर था तो हम आर इधर लिख देंगे प्लस फोर, अगर इधर प्लस फोर होता तो फिर हमने इधर लिख देना था माइनस फोर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये मैं जस्ट फर्स्ट के लिए दोबारा से बता रहा हूँ क्योंकि बाकी सब पे भी हमने इसी चीज़ को फॉलो करना है। जिस रो में आप चेंज लेके आना चाह रहे हैं उसको पहले लिखेंगे, जिस रो में हमने वन बनाया है उसको बाद में लिखेंगे, जिस एलिमेंट की जगह पे आपने ज़ीरो बनाना चाह रहे हैं उसका साइन चेंज करके वो आपने इसके साथ मल्टीप्लाई कर देना है। अगर ये माइनस फोर है तो प्लस फोर लिख देंगे इधर, अगर प्लस फोर होता तो माइनस फोर लिख देना था, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब हम इस चीज़ को इधर अप्लाई करते हैं, ये आ जाएगा। फर्स्ट रो को हमने कुछ नहीं करना, ये एज इट इज़ आ जाएगी वन टू माइनस फाइव। और सेकंड में क्योंकि हम चेंज लेके आना चाह रहे हैं तो क्योंकि हम मैंने are to को पहले लिखा है तो इसका मतलब आप इसमें सब में are to का जो एलिमेंट होगा उसको पहले लिखेंगे। ये माइनस फोर आ गया। अब आपने आर वन को फोर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया है, ये आर वन है, इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दिया तो इसका मतलब ये फोर हो जाएगा, ये एट हो जाएगा, ये माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। अब आपने जस्ट इन दोनों को क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो ये माइनस फोर है तो ये प्लस फोर आ जाएगा इधर, ठीक है। इधर ये वन है, इसको एट में ऐड कर देंगे, ये वन प्लस एट आ जाएगा। इधर माइनस सिक्स है, इसको हम इधर माइनस ट्वेंटी में ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा माइनस सिक्स माइनस ट्वेंटी, ठीक हो गया डियर स्टूडेंट्स। अब सिमिलरली आपने इस, ये तो हमारा minus four plus four zero हो गया, माइनस फोर की जगह पे हमने ज़ीरो बना लिया है। अब इसके बाद आपने क्या करना है, इस सिक्स की जगह पे ज़ीरो बनाना है। अब हम चेंज किस रो में लेके आना चाह रहे हैं, अब ये आर थ्री है, हम आर थ्री में चेंज लेके आना चाह रहे हैं तो हम इधर पहले आर थ्री लिखेंगे। वन हमने किस रो में बनाया हुआ है, आर वन में, उसको हम बाद में लिखेंगे। किस नंबर की जगह पे ज़ीरो बनाना चाह रहे हैं, सिक्स की जगह पे, तो इधर क्योंकि ये प्लस सिक्स है तो आपने इधर माइनस सिक्स लिख देना है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब आपने इस ऑपरेशन को जस्ट इधर अप्लाई कर देना है। इसका मीनिंग ये हुआ कि आपने अब आर वन को माइनस सिक्स के साथ मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो आर थ्री वाले एंट्रीज को आपने पहले लिखना है, आर वन को माइनस सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करके उसको बाद में लिखना है। तो ये आ जाएगा सिक्स, ये माइनस सिक्स को जब आप वन के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो ये माइनस सिक्स हो जाएगा। इसी तरह से इसका एलिमेंट थ्री है, आप माइनस सिक्स को टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, minus six multiply by two ये माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, ये इधर आ जाएगा। फिर ये इधर माइनस फोर है, ये आ गया। फिर माइनस सिक्स को माइनस फाइव के साथ मल्टीप्लाई करना है तो minus minus plus and six five ज़ा थर्टी हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। ये आपके पास बन गया। अब आपने इधर जो भी ये काम किया है इसको थोड़ा सा अब हम सिंप्लीफाई कर देंगे, तो इधर से आप लोग क्लियरली इसको देख सकेंगे कि ये हमारे पास नीचे वाले जो वन के नीचे वाले एलिमेंट्स हैं वो ज़ीरो बन चुके हैं, ठीक है। तो ये रो ऑपरेशन का साइन आप लोगों ने लगाना है क्योंकि हम इधर रोज़ को ऐड और सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। तो ये आ जाएगा one two and minus five, ये माइनस फोर प्लस फोर ये ज़ीरो हो गया, वन प्लस एट ये नाइन आ गया, माइनस सिक्स माइनस ट्वेंटी ये माइनस ट्वेंटी सिक्स आ गया, एंड सिक्स माइनस सिक्स ये ज़ीरो हो गया, एंड थ्री माइनस ट्वेल्व ये माइनस नाइन आ गया, एंड ये भी आपके पास माइनस फोर प्लस थर्टी ये प्लस ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अगेन हम क्या करेंगे, हमने अब इस नाइन की जगह पे वन बनाना है। ठीक है, आपने ईच रो में जो लीडिंग एलिमेंट है उसको वन बनाना है, लीडिंग एलिमेंट को वन बना के उसके नीचे वाले जितने भी एलिमेंट्स होंगे उनको ज़ीरो बनाना है। जस्ट आपने ये काम करना है। तो ये जितने भी रोज़ या कॉलम्स आपके पास हैं, आपने ईच रो कॉलम में यही काम करना है। तो जब आप ये काम करेंगे तो उसके बाद आपके पास ये ई ये आपका जो गिवन मैट्रिक्स है वो ऑटोमेटिकली ये रिड्यूस Echelon form में सॉरी ये कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब आपने इस नाइन की जगह पे वन बनाना है। तो तो इसमें आप लोग देखें कि ये दोनों इक्वेशंस हमें तकरीबन सिमिलर नज़र आ रही हैं, जस्ट माइनस प्लस का साइन इधर डिफरेंस हमें नज़र आ रहा है। तो स्टूडेंट्स इधर तो हमें इधर वन बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इधर वन बनाए बगैर ही नीचे वाली रो जो है उसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, क्योंकि ये जब आप इन दोनों रोज़ को are to और आर थ्री को ऐड करेंगे तो ये आपकी आर थ्री जो है ये कम्प्लीटली ज़ीरो हो जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपने इधर अब जस्ट ये कर देना है कि आर आर टू और आर थ्री को ऐड कर देना है। लेकिन अब हमने पहले इधर वन बनाना था, लेकिन अब हम वन इधर नहीं बना रहे, हम वन इसीलिए नहीं बना रहे क्योंकि इन दोनों रोज़ को जब आप ऐड करेंगे तो ये लास्ट वाली रो जो है ये हमारी सारी ज़ीरो हो जाएगी, तो इसलिए हमें इधर वन बनाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप वन बना भी लेंगे तो उसका कोई इशू नहीं है। ठीक है, तो मैं जस्ट इधर नीचे वाली रो में ये एलिमेंट समझें आपका वन हो गया, इसके बाद हमने इसकी जगह पे ज़ीरो बनाना था, मींस कि आपने आर थ्री में चेंजिंग लेके आना चाह रहे थे, तो मैं इधर पहले आर थ्री को लिखूँगा, आर थ्री, और इसके बाद हमने वन मीन्स के are to में बनाया है उसको आप बाद में लिखेंगे, और इसमें क्योंकि किसी भी एलिमेंट की जगह पे मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है तो ये जस्ट हम इसको ऐसे इसी तरह से ही ऐड कर दें। तो इसमें आप R two R three plus R two करें तो ये आपके पास आ जाएगा one two and minus five zero nine and minus twenty six. तो स्टूडेंट्स जब आप आर थ्री और are to को ऐड करेंगे तो ये हमारे पास ज़ीरो प्लस ज़ीरो ये ज़ीरो हो गया एंड ये माइनस नाइन प्लस नाइन ये भी ज़ीरो हो जाएगा और ये twenty six minus twenty six ये भी ज़ीरो हो जाएगा। तो इसमें जो लास्ट रो है हमारे पास वो कम्प्लीटली इसकी ज़ीरो होगी। मीन्स कि ईच रो में हमने लीडिंग एलिमेंट को नॉन ज़ीरो बनाया है। बेसिकली आपने इसको नॉन ज़ीरो बनाना है, लेकिन अगर आप वन बना लेते हैं तो उसके लिए हमें ये ऑपरेशंस को लगाना आसान हो जाता है। तो हमने इसमें लीडिंग एलिमेंट को वन बनाया, इसके नीचे वाले सारे एलिमेंट ज़ीरो बना लिए। सेकंड रो में भी हमने लीडिंग एलिमेंट को नॉन ज़ीरो एलिमेंट को लिया और उसके नीचे वाले सारे एलिमेंट को ज़ीरो बना दिया। नाइन के नीचे क्योंकि ज़ीरो था तो इसको ये इसको हमने ज़ीरो बना लिया। नाइन के नीचे माइनस नाइन था, उसको हमने ज़ीरो बना लिया। अब अगर आप थर्ड रो में आए तो इसमें हमें कोई भी नॉन ज़ीरो एलिमेंट नज़र नहीं आ रहा, तो इसका मतलब इस ये जो गिवन मैट्रिक्स था उसकी जो Echelon form है वो हमारे पास यही होगी, one two minus five zero nine and minus twenty six and इसमें जो लास्ट रो है वो इसकी ज़ीरो हो गई। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हमारे पास थी Echelon form. तो उम्मीद है कि इसकी आप लोगों को समझ आ गई होगी। ठीक है, थैंक यू सो मच।